नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। महाराष्ट्र में कुछ ही महीनों के बाद विधानसभा का चुनाव होना है और विधानसभा के चुनाव को लेकर अब महाराष्ट्र में सियासी संग्राम छिड़ चुका है। जी हां, बड़ी खबर यह है कि भतीजे आदित्य ठाकरे को हराने के लिए चाचा राज ठाकरे ने एक बड़ा प्लान तैयार कर लिया है। जो खबर सामने आई है उसके मुताबिक अब महाराष्ट्र के जो युवा नेता हैं और पूर्व मुख्यमंत्री के जो बेटे हैं आदित्य ठाकरे, उनके खिलाफ उनके चाचा राज ठाकरे जो है वो कहीं ना कहीं एक बड़ा प्लान तैयार कर रहे हैं, या यूं कह सकते हैं कि आदित्य ठाकरे का खेल बिगाड़ने की तैयारी इस विधानसभा चुनाव में चाचा राज ठाकरे ने कर ली है, क्योंकि खबरों के मुताबिक आदित्य ठाकरे के खिलाफ राज ठाकरे की पार्टी महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना यानी मनसे चुनाव लड़ सकती है। जी हां, जिस तरीके से आदित्य ठाकरे मौजूदा वक्त में वर्ली विधानसभा सीट से विधायक हैं और वहीं से ही एक बार फिर से चुनाव लड़ने की तैयारी में हैं, लेकिन इस सीट पर अब महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना जो है वो अपना उम्मीदवार उतार सकती है, यानी चुनौती इस बार कड़ी हो सकती है आदित्य ठाकरे के लिए, ये साफ तौर पर इस खबर से समझा जा सकता है। जिस तरीके से राज ठाकरे लगातार uddhav thackeray पर पिछले कुछ सालों में हमलावर नजर आए हैं, जिस तरीके से उन्होंने तैयारी की है और साथ ही BJP और जो शिंदे का गठबंधन है उसके साथ राज ठाकरे जो है वो चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं। और इन सब के बीच अगर ये खबर सामने आती है कि वर्ली सीट से आदित्य ठाकरे जो चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं, मौजूदा वक्त में वो वहां से विधायक भी हैं, अब उस सीट पर उनका मुकाबला होगा महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के उम्मीदवार से, यानी कि चाचा भतीजे की ये एक जंग है जो इस सीट पर देखने को मिल सकती है। और बड़ी खबर ये भी है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में वर्ली में शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे यानी जो यूबीटी है उसके उम्मीदवार की बढ़त 7000 से भी कम रही थी और महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना ये दरअसल मौके का लाभ उठाकर अब विधानसभा चुनाव में इस सीट से संदीप देशपांडे को मैदान में उतार सकती है। और फिलहाल जैसा कि मैंने बताया कि मौजूदा वक्त में आदित्य ठाकरे इस सीट से विधायक हैं, लेकिन जो वर्ली ये विधानसभा सीट है ये काफी महत्वपूर्ण सीट है, दक्षिण लोकसभा क्षेत्र का ये हिस्सा है। वर्ली जो एक विधानसभा सीट है दरअसल महाराष्ट्र की ये एक बहुत महत्वपूर्ण सीट है और इस सीट पर ऊंची इमारत और संपन्न व्यापारिक संस्थानों का केंद्र ये सीट मानी जाती है। इस इलाके में पुलिस कॉलोनी है और बीडीडी।
चौल जैसी कई झुग्गी बस्तियां भी इस इलाके में हैं, जो कि जाहिर तौर पर पुनर्विकास का इंतजार कर रही हैं। इस इलाके में कई झुग्गी बस्ती पुनर्वास परियोजनाएं काफी समय से रुकी हुई है। इन सब के मद्देनजर अब खबर ये आ रही है कि राज ठाकरे, जो कि मनसे के प्रमुख हैं, उन्होंने दरअसल ये तैयारी कर ली है कि वो वर्ली जो विधानसभा सीट है वहां से अपने उम्मीदवार को चुनावी मैदान में आदित्य ठाकरे के खिलाफ उतारेंगे। और इस कड़ी में राज ठाकरे ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे से भी मुलाकात की है। जी हां, शनिवार को मुलाकात हुई थी, तस्वीरें भी सामने आई थी और खबर यह है कि दरअसल इसी पूरे मामले से जुड़ी खबर को लेकर चर्चा वहां पर हुई। वर्ली से जुड़ी चिंताओं पर ध्यान केंद्रित किए जाने के मद्देनजर के बैठक जो है राज ठाकरे की मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के साथ हुई है। मुख्यमंत्री कार्यालय के मुताबिक जो जानकारी मिली है वो ये कि बैठक के बाद शिंदे ने अधिकारियों को वर्ली से जुड़े मुद्दों को प्राथमिकता देने का निर्देश भी दे दिया है। मनसे नेता देशपांडे वर्ली निवासियों की समस्याओं को दूर करने के लिए उनके साथ काफी एक्टिव नजर भी आ रहे हैं, लगातार वो बातचीत कर रहे हैं। यानी अगर वर्ली पर पूरा ध्यान मनसे का है, महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख राज ठाकरे और जिन्हें उम्मीदवार बनाना चाहते हैं राज ठाकरे देशपांडे का है, तो इससे ये समझा जा सकता है कि तैयारियां कहीं ना कहीं महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना ने पूरी कर ली है वर्ली विधानसभा सीट से चुनाव लड़ने की। लेकिन देखना दिलचस्प होगा कि दरअसल भतीजे के लिए चाचा राज ठाकरे या उनकी पार्टी के उम्मीदवार कितने ज्यादा जो है खतरनाक साबित होते हैं। क्या वर्ली सीट जो है वो आदित्य ठाकरे से इस चुनाव के बाद छिन जाएगी? अगर यहां से मनसे चुनाव लड़ती है तो दिलचस्प मुकाबला महाराष्ट्र की एक वर्ली विधानसभा सीट हो जाएगी, जहां पर देखने को मिलेगा एक हॉट सीट भी हम इसे कह सकेंगे, क्योंकि ये लगातार जो है विधानसभा चुनावों के मद्देनजर तैयारियां महाराष्ट्र में खूब चल रही हैं। लगातार हर एक राजनीतिक दल अपनी अपनी रणनीति तैयार कर रहा है। लेकिन बात अगर करें 2019 के चुनाव में तो इस सीट से मनसे ने चुनाव नहीं लड़ा था, यानी वर्ली विधानसभा सीट से उन्होंने चुनाव नहीं लड़ा था। मनसे ने 2019 के विधानसभा चुनाव में वर्ली से अपना उम्मीदवार नहीं उतारा था, क्योंकि शिवसेना यूबीटी के जो प्रमुख हैं यानी uddhav thackeray के बेटे आदित्य ठाकरे अपना पहला चुनाव लड़ रहे थे। चुनावी रणनीति में एंट्री करने वाले ठाकरे परिवार के पहले सदस्य आदित्य ने बासठ हजार दो सौ सैतालीस वोटों के अंतर से ये जीत दर्ज की थी। इसके बावजूद 2024 के लोकसभा चुनाव में इस विधानसभा क्षेत्र में जो uddhav thackeray की पार्टी है उसकी बढ़त में काफी गिरावट देखने को मिली। यानी जो कहीं ना कहीं ये पूरी चुनाव लड़ने की तैयारी हो रही है। जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया कि दरअसल जहां से एक वक्त पर आदित्य ठाकरे बासठ हजार के वोटों के अंतर से जीते थे, लेकिन आज अगर लोकसभा चुनाव में बात की जाए तो उनके उम्मीदवार को सिर्फ सात हजार वोटों की बढ़त मिली है। यानी एक मौका हो सकता है मनसे का इस पूरी सीट को जीतने का, और उसमें लगातार जीतोड़ तैयारी में मनसे लगी हुई है। तो वहीं जो अरविंद सावंत है वो मात्र 6,715 वोटों से आगे रहे, जो Mumbai दक्षिण के अंतर्गत आने वाले छह विधानसभा क्षेत्रों में से उन चार में सबसे कम है, जहां uddhav thackeray की पार्टी के नेता अपने जो कॉम्पिटिटर थे उनसे आगे रहे। ये लोकसभा का मैं नतीजा आपको बता रही हूं। तो इस तरीके से कहीं ना कहीं अब वक्त के साथ इस पूरे जो एरिया में वोटों में uddhav thackeray के लिए कमी आई है, वो कहीं ना कहीं एक अच्छा मौका हो सकता है अपने पाले में एक सीट जो है वो मनसे कर ले, आदित्य ठाकरे के लिए एक बड़ी चुनौती बन जाए। और यही वजह है कि मनसे को इस सीट पर अवसर दिख रहा है, इस सीट पर मौका राज ठाकरे देख रहे हैं। यही वजह है कि तैयारियों में लगातार उनके नेता लगे हुए हैं। मनसे को इस क्षेत्र में अब एक संभावित अवसर दिख रहा है। हालांकि अभी ये स्पष्ट नहीं है कि सत्तारूढ़ गठबंधन या मनसे एक साथ चुनाव लड़ेंगे या नहीं, यानी अभी तक ऐलान नहीं किया है, लेकिन जो तस्वीर है वो ये बताती है कि BJP, शिंदे और राज ठाकरे एक साथ हैं, लेकिन अभी तक गठबंधन का ऐलान नहीं हुआ है। सीटों का बंटवारा कैसे होगा, क्या एक साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे या अलग-अलग चुनाव लड़ेंगे, ये कहीं ना कहीं अभी देखने वाली बात होगी। मुख्यमंत्री शिंदे के नेतृत्व वाली Shiv sena और सत्तारूढ़ BJP अपनी उपस्थिति को मजबूत करने के लिए वर्ली में लगातार कार्यक्रम आयोजित कर रही है। और मनसे का ये साफ तौर पर कहना है कि आदित्य ठाकरे की पहुंच आम जन तक नहीं है। यानी देश पांडे जो वहां पर जिन्हें चुनाव लड़वाने की तैयारी है, उनकी तरफ से यह कहा गया है कि 2017 के नगर निगम चुनाव में हमने वर्ली में लगभग तीस हजार से तैंतीस हजार वोट हासिल किए थे। इस निर्वाचन क्षेत्र में मनसे के समर्पित मतदाता हैं और मनसे ने दावा किया कि आम लोगों की आदित्य ठाकरे तक पहुंच नहीं है, इसलिए इस बार आदित्य ठाकरे हारने वाले हैं इस सीट से, ये लगातार वो कह रहे हैं। यानी इस बार देखना दिलचस्प होगा कि अगर महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख इस सीट पर अपना उम्मीदवार उतारते हैं तो आदित्य ठाकरे के लिए ये कितनी बड़ी चुनौती होगी, और क्या इसी के साथ uddhav thackeray एक सीट जो उनके खाते में अभी है वो आने वाले वक्त में क्या हार जाएगी या फिर बचाने में कामयाब होगी, ये आने वाले वक्त में देखना होगा। फिलहाल आपकी इस पूरी खबर को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।